Friends, this is Panjwani again. Friends, आज मैं आपको P H P MySQLi पे बना हुआ एक प्रोजेक्ट डिस्प्ले करूंगा जिसका नाम है एजुकेशन पोर्टल, या हम इसको e learning project बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्रोजेक्ट का जो फोल्डर है उसको मैंने ज़ैम्प के अंदर एच टी डॉक्स के अंदर रखा हुआ है। ठीक है, अब सबसे पहले तो मैं ज़ैम्प को स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, मैं शुरू से आपको इसको बताता हूँ कैसे रन करना है। सबसे पहले आपने ज़ैम्प स्टार्ट किया और जो प्रोजेक्ट का फोल्डर है उसको आपको रखना है ज़ैम्प के अंदर एच टी डॉक्स के अंदर। ठीक है, अब ज़ैम्प क्योंकि हमने स्टार्ट कर लिया है तो हम ब्राउज़र को स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, ब्राउज़र ओपन करके मैंने ब्राउज़र कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे लिखा लोकल होस्ट, और लोकल होस्ट के बाद जो मेरा फोल्डर का नाम है, प्रोजेक्ट का जो फोल्डर है उसका नाम है education portal P H P. तो ये फोल्डर का नाम मैंने यहाँ से कॉपी किया और ब्राउज़र के यू आर एल में लोकल होस्ट के बाद स्लैश लगा के पेस्ट कर दिया। अब आप देखेंगे ये प्रोजेक्ट का मेन पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, बट अभी यहाँ पे लॉगिन वगैरह वर्क नहीं करेगा क्योंकि मैंने डेटाबेस को इंपोर्ट नहीं करवाया है। ठीक है, तो मुझे डेटाबेस को इंपोर्ट करना पड़ेगा। एक बार हमें डेटाबेस इंपोर्ट करना पड़ता है किसी नए सिस्टम में जब हम डालते हैं प्रोजेक्ट को, तो हमें क्या लिखना है, लोकल होस्ट लिखना है। और प्रोजेक्ट का जो डेटाबेस है वो मैंने ऑलरेडी रखा हुआ है एस क्यू एल फोल्डर के अंदर। आप देख रहे हैं ये फाइल है डॉट एस क्यू एल file, इसको मैंने ओपन कर लिया नोटपैड प्लस प्लस के साथ और इसका सारा का सारा डेटा मैंने कॉपी कर लिया। कॉपी करके मैंने इसको पेस्ट कर दिया P H P my admin के अंदर। ठीक है, P H P my admin के अंदर एस क्यू एल में जाके हम इसको पेस्ट करेंगे। ठीक है, सारा का सारा एज it is paste कर लिया। लास्ट में अगर यहाँ कमिट पे कुछ इधर आ रही है तो इसको हटा सकते हो, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप गो पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो इसको मैंने हटा दिया, गो पे क्लिक किया। ठीक है, उस कमिट को नहीं भी हटाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। ठीक है, तो ये सारी की सारी जो क्वेरीज हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी। आप रिफ़्रेश करोगे तो यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट का जो डेटाबेस है वो आ जाएगा। पहले से इसमें रिकॉर्ड्स मैंने डाले हुए हैं। एडमिन के अंदर एक यूज़र नेम पासवर्ड मैंने सेट किया हुआ है, कोर्सेस, इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्टर, स्टूडेंट, जैसे एक स्टूडेंट का डेटा ऑलरेडी डाला हुआ है। ठीक है, तो कुछ डेटा मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है।
ठीक है, एक इंस्ट्रक्टर भी मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, मैं आपको बताता हूँ अब चला के। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको एडमिन से लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो एडमिन पे जाने के लिए आपको यहाँ पे एडमिन टाइप करना है ऊपर। ठीक है, यू आर एल में आप एडमिन लिखेंगे, एंटर करेंगे तो ये एडमिन का लॉगिन पेज आ जाएगा। अब एडमिन से लॉगिन करने के लिए मैंने यहाँ पे एडमिन लिखा, फिर पासवर्ड भी दे दिया एडमिन, लॉगिन पे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये एडमिन से लॉगिन हो चुका है। अब एडमिन देख सकता है कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट रजिस्टर हो, हो चुके हैं इस वेबसाइट में और कितने इंस्ट्रक्टर्स हैं। इंस्ट्रक्टर मीन्स फैकल्टीज़ कितने हैं जो कोर्स क्रिएट करेंगे। तो इंस्ट्रक्टर आप देख सकते हो, अभी एक इंस्ट्रक्टर मैंने ऑलरेडी ऐड किया हुआ है तो वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, अब क्योंकि मेरा इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है इसीलिए ये थोड़ा लेट ओपन हो रहा है। ठीक है, ये ओपन हो चुका है। तो ये इंस्ट्रक्टर का डेटा यहाँ पे आ गया। ये इंस्ट्रक्टर किस कॉलेज का है और ईमेल आईडी क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, ठीक है, और ये कितने स्टूडेंट को एक्सपेक्टेड स्टूडेंट कितने हैं उसमें कोर्स में रजिस्टर होने के लिए। ठीक है, फैकल्टी ने कोर्स को डाला है तो क्या सोच के डाला है कि कितने स्टूडेंट इसमें एनरोल हो सकते हैं और पर्पस क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन इंस्ट्रक्टर को लोग साइन अप करते समय देना पड़ती है। स्टूडेंट व्यू स्टूडेंट पे जाएंगे तो ये स्टूडेंट का पेज ओपन हो जाएगा, कितने स्टूडेंट हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। व्यू कोर्सेस, इंस्ट्रक्टर्स ने जो भी कोर्सेस अपलोड किए होंगे वो डेटा यहाँ पे आ जाएगा। कोर्स का नाम, किस डेट को डाला था, कब ये एंड होगा, कोर्स का इमेज अगर डाला होगा तो आएगा, नहीं डाला होगा तो नहीं आएगा। इमेज को मैं यहाँ डिस्प्ले भी कर सकता था बट अभी मैंने यहाँ पे उसकी लोकेशन डिस्प्ले की हुई है। किसने अपलोड किया है ये कोर्स उसका ईमेल आईडी आ जाएगा। अब ये तो था इंस्ट्रक्टर्स एडमिन सेक्शन। एडमिन चाहे तो अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकता है यहाँ से। और अब मैं इससे लॉग आउट करता हूँ। अब मैं आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। ठीक है, अब मैं ऑलरेडी जो मैंने एक स्टूडेंट क्रिएट किया है उससे मैं लॉगिन करता हूँ, फिर मैं आपको एक नया स्टूडेंट क्रिएट करके दिखाऊंगा। Shubham at the rate Gmail dot com. तो लॉगिन के लिए हमें ईमेल आईडी एंटर करना है और पासवर्ड एंटर करना है।
ठीक है, पासवर्ड गलत होगा तो आप देखेंगे मैसेज आ गया था इनवैलिड लॉगिन क्रेडेंशियल्स। तो मैंने सही यूज़र नेम पासवर्ड दिया और अब ये लॉगिन हो चुका है। अभी मैंने मेन पेज पे कुछ भी नहीं रखा है, मैं यहाँ पे भी आगे कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह या कुछ यहाँ पे मैं क्रिएट कर लूँगा। ठीक है, अब एक्सप्लोर पे जाते हैं तो ये क्या होगा, कोर्सेज की लिस्ट आ जाएगी। जो भी इंस्ट्रक्टर ने कोर्सेस दिए होंगे, अपलोड किए होंगे, उन कोर्स का लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, और किसी भी कोर्स में अगर इनरोल होना है तो आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। बट ये जो स्टूडेंट है उसने ऑलरेडी इनरोलमेंट इसमें किया हुआ है तो उसको ये मैसेज आएगा, you are already enrolled in this course. ठीक है, अगर इनरोलमेंट हो चुका है आपका तो दोबारा आप इनरोलमेंट इसमें नहीं करोगे, आपका ये कोर्स रनिंग में है। इस कोर्स में भी मैंने इनरोलमेंट किया हुआ है इस स्टूडेंट से, बट इस कोर्स में नहीं किया है। ठीक है, आप देख सकते हैं माई डैशबोर्ड में दो कोर्सेस में इनरोलमेंट किया है तो माई कोर्सेस में ये लिस्ट यहाँ पे आ रही है। जैसे मैं एक और कोर्स में इनरोल करना चाहता हूँ तो मैं वेब डिज़ाइनिंग में जाता हूँ, यहाँ पे मैं इनरोल करता हूँ तो अभी ये इनरोलमेंट पेंडिंग में चले गया है। मतलब जो इंस्ट्रक्टर होगा वो चेक करेगा, अगर वो चाहेगा तो वो इसको एक्सेप्ट कर लेगा। अभी फिर से इनरोल करता हूँ तो अब बता रहा है आप ऑलरेडी इनरोलमेंट की रिक्वेस्ट सेंड कर चुके हो। ठीक है, अब माई डैशबोर्ड में जाके आप देख सकते हैं ये कोर्स का डिटेल यहाँ पे आ चुका है। दो कोर्स में एनरोलमेंट इसका हो चुका है जो कि एक्सेप्ट हो चुका है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, मल्टीमीडिया बुक, इंस्ट्रक्टर ने जो भी बुक्स अब अपलोड की होंगी, ठीक है, जो भी कोर्स आ, मतलब इसमें बुक्स में क्या रहेगा, मल्टीपल टॉपिक्स रहेंगे। मल्टीमीडिया बुक जैसे एच टी एम एल है तो H T M L for beginners, H T M L for novice, ऐसा अलग अलग टॉपिक्स उसने डाल दिए हैं। कोर्स के अंदर अलग अलग टॉपिक्स हैं। फिर टॉपिक्स के अंदर क्या होगा, अलग अलग फाइल्स होंगी, जैसे H T M L five. अब ये एक बुक है, बुक के अंदर मल्टीपल फाइल्स हो सकती हैं, तो इसमें मैंने दो फाइल डाली हुई हैं इंस्ट्रक्टर के थ्रू। अब यूज़र चाहे तो इसको डाउनलोड कर सकता है, ये डाउनलोड हो गया। ठीक है, फॉर्म टैग इस पे जाएगा तो ये डाउनलोड हो गया यहाँ पे। ठीक है, जो भी मैंने डाला है अभी फ़िलहाल के लिए डेटा वो डाउनलोड होके यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, मैं इसको ओपन करके यहाँ देख सकता हूँ, मुझे अभी ज़रूरत नहीं है तो मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। ठीक है, अब इसमें मैंने अभी कुछ नहीं डाला है, ये इस तरीके से ड्रॉप डाउन की तरह मैंने बनाया है इसको। अब असाइनमेंट सेक्शन, अब एच टी एम एल के अंदर जितने भी असाइनमेंट अपलोड किए होंगे उसकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। एक ही असाइनमेंट अभी मैंने अपलोड किया है, मैं आपको बताऊंगा कैसे इंस्ट्रक्टर अपलोड कर सकता है। और ये असाइनमेंट जो है इस स्टूडेंट के थ्रू मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ और इसको इंस्ट्रक्टर ने मार्क्स भी प्रोवाइड किए हैं।
ठीक है, मैं अब आपको एक नया यूज़र क्रिएट करके दिखाता हूँ, या फिर पहले मैं आपको इंस्ट्रक्टर से लॉगिन करके दिखाता हूँ। इंस्ट्रक्टर से लॉगिन करने के लिए आपको मैंने यहाँ पे मैंने लिंक दिया हुआ है एजुकेशन पोर्टल फॉर इंस्ट्रक्टर्स। ठीक है, तो मैं ऑलरेडी मैंने एक इंस्ट्रक्टर जो क्रिएट किया हुआ है उससे मैं लॉगिन करता हूँ। तो इंस्ट्रक्टर भी क्या करेगा, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करेगा। ठीक है, यूज़र नेम पासवर्ड गलत होगा तो लॉगिन नहीं हो पाएगा। ठीक है, आप डेटाबेस में भी चेक कर सकते हैं क्या डेटा मैंने डाला है। तो पासवर्ड है वन टू थ्री फोर, तो ये मैं इंसर्ट करता हूँ वन टू थ्री फोर। ठीक है, नया इंस्ट्रक्टर साइन अप भी कर सकता है। अब इनरोल्ड स्टूडेंट, कितने स्टूडेंट ऑलरेडी इनरोल कर चुके हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट आ जाएगा, कितने इनरोलमेंट हो चुके हैं, दो। और सबमिटेड असाइनमेंट, कितने असाइनमेंट सबमिट हो चुके हैं, वन। ठीक है, अब जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ठीक है, कितने कोर्स के लिए इनरोलमेंट हो चुका है वो डेटा यहाँ पे आ जाएगा। और ठीक है, एक्सेप्ट वाले को वहाँ पे काउंट हम कर रहे हैं। सबमिटेड असाइनमेंट, कितने असाइनमेंट सबमिट हो चुके हैं वो डेटा यहाँ पे आ जाएगा। जो भी असाइनमेंट सबमिट किया होगा स्टूडेंट ने, उसमें कुछ फाइल उसने सबमिट की होगी, असाइनमेंट जब दिया होगा तो कोई भी file, text file, P D F file जो भी अपलोड की होगी तो वो यहाँ पे आएगी। तो इंस्ट्रक्टर उसको डाउनलोड करके चेक कर सकता है, फिर उसके अकॉर्डिंग वो मार्क्स असाइन करेगा। यहाँ से जाके आप मार्क्स को असाइन कर सकते हो। अब मैं ऑलरेडी इसको मार्क्स असाइन कर चुका हूँ फिफ्टी। ठीक है, मैं चेंज भी कर सकता हूँ। अब इंस्ट्रक्टर जो है सबसे पहले तो कोर्स क्रिएट करता है। ठीक है, व्यू कोर्स में वो देख सकता है क्या क्या कोर्स इसने क्रिएट किए हैं। तो जो कोर्स करंट जिससे मैंने लॉगिन किया है उसी के, ठीक है, जैसे जिससे मैंने लॉगिन किया है उसने जो कोर्स क्रिएट किए होंगे वही उसको डिस्प्ले होंगे, है ना। दूसरे इंस्ट्रक्टर के कोर्स उसको नहीं डिस्प्ले होंगे। कोर्स को वो डिलीट भी कर सकता है। अब इस कोर्स में वो चाहे तो कोई बुक अपलोड कर सकता है, मल्टीमीडिया बुक जो आप देख रहे थे वहाँ पे, या फिर वो आ, बुक के अंदर टॉपिक्स भी अपलोड कर सकता है। ठीक है, ये बुक का टाइटल आ जाएगा। ठीक है, तीन बुक के टाइटल मैंने अपलोड किए हैं और उसमें आप कोई नया कोर्स, नया कंटेंट अपलोड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। एड असाइनमेंट, यहाँ से असाइनमेंट अपलोड किया जा सकता है, कोर्स का टाइटल आ जाएगा और असाइनमेंट क्वेश्चन आप दे सकते हैं। कोई अगर फाइल अपलोड करना चाहते हैं असाइनमेंट की, ठीक है, आप कुछ क्या बोल सकते हैं कि असाइनमेंट डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, मल्टीपल बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो वो फाइल भी आप दे सकते हैं कि ये डेटा है, इसके बेसिस पे आपको सॉल्यूशन करना है। और असाइनमेंट क्वेश्चन आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में भी लिख सकते हैं। ठीक है, बुक बुक अपलोड करते समय आपको यहाँ पे कोर्स के नाम आ जाएंगे और ये कोर्स वही आएंगे जो आप यहाँ पे एड कोर्स करते समय आपने अपलोड किए होंगे। ठीक है, कोर्स का starting date, end date, course का टाइटल और फाइल को सिलेक्ट करना है, मतलब कोर्स की एक इमेज आपको सिलेक्ट करना है और नहीं करोगे तो एक डिफ़ॉल्ट इमेज डिस्प्ले होगी। ठीक है, जैसा कि मैं व्यू कोर्स में जाके देखता हूँ। ठीक है, ये सारे कोर्सेस हैं। इनरोलमेंट रिक्वेस्ट, कोई नया रिक्वेस्ट आता है तो वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा। ठीक है, अभी जैसे ये स्टेटस क्या आ रहा है, पेंडिंग आ रहा है, तो हम इसको स्टेटस को एक्सेप्ट और रिजेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अभी मैंने वेब डिज़ाइनिंग के लिए इनरोल किया था शुभम स्टूडेंट से लॉगिन करके, तो मैं इसको अब स्टेटस क्या करता हूँ, इसका एक्सेप्ट कर लेता हूँ। ठीक है, एडमिन अपना प्रोफाइल देख सकता है और अपडेट भी कर सकता है। मैं अब स्टूडेंट से लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। अभी शुभम स्टूडेंट से हम फिर से लॉगिन करते हैं एक बार। अभी मैं और इसमें अपडेशन कर रहा हूँ, ये प्रोजेक्ट अभी इन प्रोग्रेस में है। ठीक है, कुछ और भी मैं इसमें इम्प्रूवमेंट करते रहूँगा। ठीक है, अब जैसे अब आप देख सकते हैं माई डैशबोर्ड में ये वेब डिज़ाइनिंग यहाँ पे आ गया, क्योंकि ये इनरोल ऑलरेडी कर चुका है और एक्सेप्ट भी हो चुका है ये। बट इसमें अभी कोई बुक्स मैंने नहीं डाली है इंस्ट्रक्टर ने, और कुछ असाइनमेंट भी नहीं डाले हैं, तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है। मैं आपको एक नया यूज़र क्रिएट करके दिखाता हूँ, नया स्टूडेंट। तो मैंने यहाँ पे नया स्टूडेंट क्रिएट करने के लिए साइन अप पे क्लिक किया। यूज़र चाहे तो अपना, अगर वो स्टूडेंट पासवर्ड वगैरह भूल गया हो तो यहाँ पे वो ईमेल आईडी और ये सब डाल के पासवर्ड वापस उसको मिल सकता है। जैसे शुभम, मैं लिखा Shubham at the rate Gmail dot com और उसका सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर जो उसने दिया होगा तो उसके बेसिस पे यहाँ पे पासवर्ड आ जाएगा। बट सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर गलत देंगे तो फिर वो नहीं आएगा। यहाँ पे ईमेल आईडी देना भी ज़रूरी है। ठीक है, अब जैसे सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर गलत दिया है तो ये आपको पासवर्ड डिस्प्ले नहीं हो पाएगा। ठीक है, हम क्या कर रहे थे, एक नया स्टूडेंट क्रिएट कर रहे थे, तो साइन अप पे जाता हूँ मैं, यहाँ पे साइन अप कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने फर्स्ट नेम दे दिया, लास्ट नेम दे दिया, ईमेल आईडी दे दिया।
और उसके बाद पासवर्ड। ठीक है, पासवर्ड भी दे दिया। कोई इमेज अगर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, यूज़र अपना इमेज भी डाल सकता है। तो इमेज मुझे कहाँ से मिल जाएगा? आपके सिस्टम में जहाँ भी कोई इमेज हो तो यूज़र उसको डाल सकता है। ठीक है, तो मैंने एक इमेज यहाँ से सेलेक्ट कर लिया और कुछ मैं ये क्वेश्चंस भी मैंने दिए हुए हैं, सिक्योरिटी क्वेश्चन, सिक्योरिटी आंसर, जो कि आप पासवर्ड अगर भूल जाते हो तो उसमें आपको ये हेल्प करेगा पासवर्ड को रिकवर करने के लिए। साइन अप सक्सेसफुल, ठीक है, साइन अप सक्सेसफुल हो चुका है। अब हम लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लॉगिन के लिए ईमेल आईडी एंटर करता हूँ, पासवर्ड एंटर करता हूँ, लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, एक्सप्लोर पे जाता हूँ तो ये सारे कोर्सेज की लिस्ट आ गई। माई डैशबोर्ड में अभी कुछ नहीं आ रहा क्योंकि मैंने किसी भी कोर्स में इनरोल नहीं किया है। तो एच टी एम एल में मैं इनरोलमेंट करना चाहता हूँ तो मैंने इस पर क्लिक किया तो ये लिखा है आपका रिक्वेस्ट अभी पेंडिंग में है। दोबारा क्लिक करेंगे तो ये बताएगा कि आप ऑलरेडी इनरोलमेंट रिक्वेस्ट सेंड कर चुके हो, लेकिन अभी भी डैशबोर्ड में नहीं आ रहा है कुछ भी, क्योंकि पहले इंस्ट्रक्टर उसको क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। तो इंस्ट्रक्टर से वापस करते हैं लॉगिन और रिक्वेस्ट को करते हैं एक्सेप्ट, ताकि स्टूडेंट जो है अपना डेटा देख पाए। ठीक है, स्टूडेंट उसमें एनरोल हो पाए। तो यहाँ पे मैंने ईमेल आईडी पासवर्ड एंटर किया, लॉगिन किया, एनरोलमेंट रिक्वेस्ट में जाएंगे तो ये नया रिक्वेस्ट यहाँ पे आ चुका होगा। ठीक है, हरीश यूज़र के थ्रू हमने रिक्वेस्ट सेंड किया था, तो अभी ये रिक्वेस्ट क्या है, पेंडिंग में है। मैं असाइन स्टेटस करता हूँ और इसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकता हूँ। मैं एक्सेप्ट करता हूँ, सबमिट किया, ओके। तो यहाँ पे अब डेटा खाली हो चुका है, एनरोलमेंट रिक्वेस्ट अब नहीं है। अब मैं आपको लॉग आउट करके दिखाता हूँ और लॉगिन करता हूँ वापस स्टूडेंट से, ताकि वो अपने कोर्सेस जिसमें उसने एनरोल किया था तो उसको एक्सेस कर पाए। तो अब आप देखेंगे माई डैशबोर्ड में यहाँ पे ये, क्योंकि उसका रिक्वेस्ट अप्रूव हो चुका है, एक्सेप्ट हो चुका है, तो अब वो किस को किस कॉलेज के थ्रू ये आ, किया गया है, मतलब जो इंस्ट्रक्टर था वो किस कॉलेज का था, तो उसके बे, बेसिस पे ये कॉलेज का नाम भी आता है यहाँ पे। और मल्टीमीडिया बुक यहाँ पे आ गया। असाइनमेंट, अभी असाइनमेंट पे देखोगे तो इसने कोई असाइनमेंट सबमिट नहीं किया है, मार्क्स भी इसको कुछ भी नहीं मिला है। अब ये असाइनमेंट को एक्सेस भी कर सकता है।
ठीक है, मल्टीमीडिया बुक, ये बुक यहाँ से डाउनलोड कर सकता है। उसके बेसिस पे फिर देखो मैं डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ आपको, ये डाउनलोड हो गया। असाइनमेंट अभी ये एक्सेस कर सकता है, ये क्वेश्चन आ गया, डिस्क्रिप्शन, और कुछ फाइल अगर दी होगी यूज़फुल फाइल्स इंस्ट्रक्टर ने तो वो भी डाउनलोड कर सकता है। ठीक है, तो ये फाइल डाउनलोड हो गई, उसमें उसको क्वेश्चन वगैरह जो भी यूज़फुल फाइल्स होंगी असाइनमेंट कंप्लीट करने के लिए वो उसने दी होगी। जैसे ये दी हुई है, उस बताया हुआ है कि एक इमेज दी हुई है, इमेज के बेसिस पे आपको पेज क्रिएट करना है, नेविगेशन बार क्रिएट करना है। और ये लिखा है फाइल्स टू बी सबमिटेड, कोई भी फाइल आप अपलोड कर सकते हो असाइनमेंट सबमिट करने के लिए। मैं अगर बिना फाइल सेलेक्ट किए सबमिट करता हूँ तो मुझे मैसेज आएगा please select a file to upload. तो मैं कोई फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी तो मैंने कोई असाइनमेंट वगैरह नहीं बनाया है, मैं ऐसे ही आपको समझाने के लिए कोई फाइल लेता हूँ। जैसे कि मैंने, ठीक है, कोई भी मैं एक छोटा सा फाइल लेता हूँ। ठीक है, सबमिट किया, कोई भी फाइल हो सकता है, पी डी एफ, टेक्स्ट और डॉक्यूमेंट। सबमिट किया, असाइनमेंट सबमिटेड सक्सेसफुली। अब असाइनमेंट क्या हो चुका है, सबमिट हो चुका है। ठीक है, व्यू my assignment page अभी मैंने नहीं बनाया है। ठीक है, अब असाइनमेंट क्योंकि सबमिट हो चुका है तो मैं यहाँ पे मैं देखूंगा कि अब यहाँ पे क्या आ गया, सबमिटेड आ गया, बट कोई मार्क्स अभी मुझे नहीं मिले हैं। ठीक है, अब मैं दोबारा इसको एक्सेस करूंगा तो ये एक्सेस नहीं हो पाएगा क्योंकि मैं इसको सबमिट कर चुका हूँ। अब इंस्ट्रक्टर इसको देखेगा, यूज़र चाहे तो अपना प्रोफाइल भी एडिट कर सकता है, उसको इमेज एडिट करना है तो इमेज पे क्लिक करके वो अपना इमेज भी चेंज कर सकता है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, कोई दूसरा इमेज अपलोड करता हूँ मैं। ठीक है, ज़्यादा इमेजेस मेरे पास है नहीं, फिर भी कुछ इमेजेस यहाँ पे होंगी मेरे पास। ठीक है, तो मैंने ये वाला इमेज ले लिया, ओपन किया, सबमिट किया, तो आप देखेंगे इमेज अपडेट हो जाएगा। यूज़र अपना कुछ first name last name change करना चाहता है तो वो भी कर सकता है, आईडी चेंज नहीं कर सकता है। जैसे मैंने नाम में एच को कैपिटल कर दिया और लास्ट नेम में पी को कैपिटल कर दिया, अपडेट कर दिया, तो ये प्रोफाइल अपडेट हो चुका है। मैं नाम बदल भी सकता था या कुछ मिस्टेक हुई हो तो मैं चेंज कर सकता था उसको। ठीक है, अब मैं वापस करता हूँ लॉगिन किसके थ्रू, इंस्ट्रक्टर के थ्रू, और मार्क्स प्रोवाइड करता हूँ। तो इंस्ट्रक्टर से लॉगिन करते हैं।
ठीक है, सबमिटेड असाइनमेंट अब यहाँ पे दो हो चुके हैं। ठीक है, एक असाइनमेंट अभी हरीश के थ्रू सबमिट हुआ है। आंसर फाइल में जाके इंस्ट्रक्टर देख सकता है कि जो स्टूडेंट ने सबमिट किया है वो क्या है। तो ये फाइल हमने सबमिट की थी, ठीक है, उसको वो ओपन करके देख सकता है। अभी तो मैंने कुछ भी फाइल डाल दी थी, तो उसके अकॉर्डिंग फिर वो उसको मार्क्स प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो मैं इसको एक अभी यहाँ पे मार्क्स में क्या आ रहा है, नल आ रहा है, कोई मार्क्स नहीं है। तो मैं यहाँ पे कुछ मार्क्स दे देता हूँ, जैसे कि मैंने दे दिया फोर्टी, सबमिट किया, मार्क्स एडेड सक्सेसफुली। ठीक है, तो यहाँ फोर्टी आ गया। अब अगर मैं लॉगिन करूँगा यूज़र से, ये सारे सेक्शन मैंने आपको बता दिए। ठीक है, अभी असाइनमेंट वगैरह मैंने ऐड करके नहीं दिखाया आपको, बट ये वर्किंग है सब कुछ। ठीक है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो मैं इसको लॉग आउट करता हूँ और कुछ माइनर चेंजेस जो मिस्टेक्स हैं वो भी मैं रिकवर कर रहा हूँ धीरे धीरे। ठीक है, about us contact us page भी मैं आपको दिखाता हूँ। लॉगिन करता हूँ मैं वापस स्टूडेंट से, हरीश, और पासवर्ड दे दिया हरीश, लॉगिन किया। तो अब मैं माई डैशबोर्ड पे अगर जाऊंगा तो मैं देख भी सकता हूं कि मुझे कितने मार्क्स मिले हैं इस असाइनमेंट में। तो ये फोर्टी आ चुका है। अब मैं ये दोबारा इस पे नहीं जा सकता हूँ असाइनमेंट पे, क्योंकि मैं सबमिट कर चुका हूँ। ठीक है, अब जो नया असाइनमेंट आएगा तो वो भी नीचे लिस्ट में आते जाएगा और उसमें भी शुरू में not submitted आएगा, फिर मैं उसको सेलेक्ट करके उसमें फाइल्स वगैरह अपलोड करके उसको सबमिट कर चुक सकता हूँ। फिर इंस्ट्रक्टर जो है मार्क्स प्रोवाइड करेगा। तो ये असाइनमेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा है, जैसे किसी भी कॉलेज में इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इंस्ट्रक्टर लॉगिन कर सकता है किसी भी कॉलेज का और असाइनमेंट प्रोवाइड कर सकता है स्टूडेंट को। फिर असाइनमेंट की वो फाइल भी दे सकता है, क्वेश्चंस भी दे सकता है, साथ ही साथ बुक्स भी प्रोवाइड कर सकता है, मल्टीमीडिया बुक, ठीक है, पी डी एफ फाइल के फॉर्म में या डॉक्यूमेंट फाइल के फॉर्म में। और उसमें ये सेक्शंस का भी मैंने ऑप्शन दिया है। ठीक है, बुक का टाइटल और उस टाइटल के अंदर आपको क्या क्या टॉपिक्स रखने हैं, जैसे एक बुक है तो उसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। ठीक है, मैं यहाँ से लॉग आउट करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये पूरा समझ चुके होंगे आप। एडमिन भी मैंने आपको दिखा दिया। एडमिन में जाने के लिए आपको यहाँ पे एडमिन लिखना है। ठीक है, एडमिन से लॉगिन यहाँ पे हो जाएगा आपका।
ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा कोड मुझे लिखना पड़ा था यहाँ पे इसको करने में। ठीक है, क्योंकि काफ़ी कंडीशंस मैंने लगाई हैं, उसके बाद ये डेवलप हो पाया। और भी मैं इसमें कुछ माइनर मिस्टेक्स हैं तो वो भी मैं बहुत ही जल्दी रिकवर कर दूंगा। अगर आप इसका सोर्स कोड चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा कांटेक्ट नंबर है। सोर्स कोड का कॉस्ट मैंने यहाँ पे दिया हुआ है और ये source code plus report plus P P T का कॉस्ट है। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much.